Hello everyone, welcome to Supreme Study Point. मैं दीपक कुमार हिंदी व्याकरण की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग शब्द विचार के एक महत्वपूर्ण चैप्टर पढ़ेंगे, निरर्थक शब्द के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले मैं सार्थक शब्द के बारे में वीडियो अपलोड कर चुका हूं, विस्तृत जानकारी देता हूं एक एक बात करके, फिर सभी को मिलाकर शब्द विचार का एक मास्टर वीडियो बनता है जो कम से कम तीस मिनट का वीडियो होता है। उस वीडियो को जरूर देखेगा ताकि एक साथ देशज विदेशज तत्सम तद्भव जो भी शब्द विचार का चैप्टर होता है वो आपका कवर हो। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। निरर्थक शब्द, निरर्थक शब्द की परिभाषा जानते हैं कि जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता है वे शब्द निरर्थक कहलाते हैं। जैसे रोटी, वोटी, वोटी का कोई अर्थ नहीं होता है। पानी, वाणी, पानी का तो अर्थ होता है जो कि जल हो गए, लेकिन वाणी का कोई अर्थ नहीं होता है। डंडा, वंडा, इनमें वोटी, वाणी, वंडा आदि निरर्थक शब्द कहलाते हैं। निरर्थक शब्दों पर व्याकरण में कोई विचार नहीं किया जाता है, जिसका कोई अर्थ ही नहीं होता है उस पर कोई भी विचार नहीं किया जाता है। व्याकरण यानी कि हिंदी व्याकरण उसका अपने स्थान कोई स्थान नहीं देता है। जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता है उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं और निरर्थक शब्दों को अक्सर सार्थक शब्दों के साथ प्रयोग में लाते हैं। जैसे होटल वोटल का खाना रोज नहीं खाना चाहिए, ठीक ना। सार्थक शब्दों के साथ कहीं कहीं पर निरर्थक शब्द जुड़ जाते हैं और उससे एक सेंटेंस बन जाता है। उस कुछ तरह का सेंटेंस आपको बता रहे हैं जो कि आप लोग हम लोग बोलचाल की भाषा में ज़्यादातर यूज करते हैं, जबकि वो गलत होता है। निरर्थक शब्द का कोई अर्थ नहीं होता है, उसे आपको वहाँ पर प्रयोग नहीं करना चाहिए। यहाँ वोटल शब्द निरर्थक है, ठीक। उसी तरह से नेक्स्ट है, आपने चाय वाय पिया कि नहीं। इस वाक्य में चाय तो एक शब्द है, सार्थक शब्द, जहाँ की वाई जो है वह कोई भी सार्थक शब्द नहीं है, यानी कि निरर्थक शब्द, इसका कोई अर्थ नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अरे भाई कपड़े वपरे आए आ गए या नहीं। कपड़े तो सार्थक शब्द हुए, वहीं वपरे जो हो गए निरर्थक शब्द हो गए। इस तरह से उम्मीद करते हैं कि निरर्थक शब्द बहुत ही सिंपल था, आपको समझ में आ गया होगा। जिसका कोई अर्थ नहीं होता वो निरर्थक शब्द कहलाता है। सार्थक शब्द के बारे में और उसकी भाग के बारे में जानने के लिए उस नीचे में डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर पहली बार आए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर टोटल हिंदी व्याकरण का वीडियो आपको मिलेगा। आप चाहे टेंथ की तैयारी, ट्वेल्थ की तैयारी या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें कि हिंदी पूछा जाता है, तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही।